इस श्रृंखला के अंतर्गत हिंदी के कार्यक्रमों को ध्यान में रखते हुए हम चर्चा कर रहे हैं आधुनिक हिंदी साहित्य और उसके इतिहास पर, विशेष रूप से हिंदी काव्य के उद्भव और विकास पर, हिंदी गद्य के उद्भव और विकास पर, हिंदी गद्य की अनेक विधाओं को ध्यान में रखते हुए उनकी विकास यात्रा, उन विधाओं में लेखन करने वाले गद्यकारों, रचनाकारों का प्रदेय अवदान, इन सब बिंदुओं पर हम इस श्रृंखला के अंतर्गत बात कर रहे हैं। आज हम चर्चा करने जा रहे हैं द्विवेदी युगीन हिंदी उपन्यास पर। उपन्यास एक सशक्त गद्य विधा है हिंदी की, उसका अपना एक सुदीर्घ सशक्त इतिहास भी है। हम जानते हैं कि केवल पाठ्यपुस्तक के रूप में ही नहीं, एक सामान्य अभिरुचि की महत्वपूर्ण विधा के रूप में भी उपन्यास की लोक स्वीकृति है। उपन्यास देश विदेश की हर भाषा में अत्यंत लोकप्रिय विधा के रूप में स्वीकृत विधा है, चाहे वो अंग्रेजी हो, फ्रेंच हो, जर्मन हो, रूसी हो, तमाम दुनिया के देशों की भाषाओं में बहुत ही महत्वपूर्ण उपन्यासों का लेखन निरंतर होता रहा है, चलता रहा है। अनेक महाकाव्यात्मक उपन्यासों ने भी अपनी एक विशिष्ट पहचान और जगह बनाई है। भारतीय भाषाओं में भी उपन्यास लेखन की एक सशक्त सुदीर्घ परंपरा रही है। दक्षिण भारत की चारों भाषाओं में देखें, वहां भी उपन्यास प्रचुर मात्रा में लिखे गए। संस्कृत को देखें, पंजाबी में देखें, गुजराती, मराठी में देखें, और बंगला तो उपन्यास की जननी मानी ही जाती है भारत में। तो इस दृष्टि से हम देख सकते हैं कि Hindi में भी उपन्यास लेखन की एक लंबी परंपरा है, जिसकी शुरुआत, जिसका प्रारंभ हम भारतेंदु हरिश्चंद्र युग में देखते हैं। भारतेंदु आधुनिक हिंदी साहित्य के, हिंदी गद्य के, खड़ी बोली गद्य के एक प्रवर्तक के रूप में, एक प्रणेता के रूप में हमारे सामने आते हैं। भारतेंदु हरिश्चंद्र स्वयं कवि भी हैं, गद्यकार भी हैं, गद्यकार में उपन्यासकार भी हैं, निबंधकार भी हैं। बहुत सी महत्वपूर्ण विधाओं में उनका अवदान हमें मिलता है, योगदान हमें मिलता है। उस भारतेंदु युग में जो उपन्यास लिखे गए या जिन उपन्यासों का अनुवाद किया गया, क्योंकि भारतेंदु युग से अनुवादों की भी एक सशक्त परंपरा, एक मजबूत परंपरा हमें प्रारंभ होती दिखाई देती है। अंग्रेजी से हिंदी में, संस्कृत से हिंदी में ये अनुवाद जो हैं ये हमारे सामने प्रचुर मात्रा में उपलब्ध होते हैं। और भारतेंदु युग में अनेक भारतेंदु मंडल के रचनाकारों ने उस समय के बहुत से लेखक, कवि, गद्यकार इन तमाम नई विधाओं में, क्योंकि एक हजार वर्ष का हिंदी का इतिहास लगभग कविता का इतिहास रहा, गद्य उस रूप में पूरे हजार वर्ष में दिखाई नहीं देता। रीतिकाल में आकर कुछ टीका टिप्पणी में हम गद्य को, वो भी ब्रजभाषा गद्य को देख पाते हैं, लेकिन वो बहुत सांकेतिक और आंशिक है। इसलिए आधुनिक हिंदी युग का जब प्रारंभ होता है वो भारतेंदु युग से होता है, और खड़ी बोली हिंदी में कविता और गद्य लेखन की परंपरा भी यहीं से विशेष रूप से उद्घाटित होती है। उस प्रथम युग भारतेंदु युग की औपन्यासिक रचनाओं पर हमने पहले चर्चा की है, और आज उसकी विकास यात्रा का दूसरा चरण वह द्विवेदी युगीन हिंदी उपन्यास का चरण है। महावीर प्रसाद द्विवेदी, जिनके नाम से द्विवेदी युग निर्धारित हुआ नामकरण, वो अपने आप में एक बहुआयामी व्यक्तित्व के धनी रचनाकार हैं। खड़ीबोली हिंदी का जो भाषा आंदोलन खड़ा करने का श्रेय है वो भी भारतेंदु हरिश्चंद्र को जाता है। उन्होंने सरस्वती पत्रिका के माध्यम से तमाम रचनाकारों, लेखकों को का आह्वान करते हुए उन्हें खड़ी बोली गद्य में लेखन के लिए प्रेरित किया और केवल प्रेरित ही नहीं किया, अपितु उनका मार्गदर्शन किया, उनका दिशा निर्देश उनके जारी किए, जिसमें ये बताया कि गद्य विधाओं के माध्यम से हम खड़ी बोली हिंदी में अब विश्व की तमाम महत्वपूर्ण चिंताओं को, विश्व की तमाम समस्याओं को, समसामयिक समकालीन मुद्दों को, उनको हम अपनी रचनाओं के माध्यम से उद्घाटित करें, व्यक्त करें, चाहे वो कविता हो, कहानी हो, उपन्यास हो, नाटक हो या अन्य विधाएं हों। द्विवेदी जी ही वो व्यक्ति और व्यक्तित्व हैं जो पारंपरिक और प्राचीन विषयों को छोड़ने का आह्वान करते हैं। श्रृंगार, भक्ति, नीति, प्रीति, शास्त्र निरूपण आदि आदि। वो कहते हैं कि इनमें बहुत लेखन हो चुका, अब जरूरत है कि हम विश्व की अद्यतन अधुनातन जानकारियों को, समस्याओं और चुनौतियों को खड़ी बोली हिंदी गद्य के माध्यम से, तमाम विधाओं के माध्यम से जन सामान्य के समक्ष, पाठकों के समक्ष ले जाएं। इस दृष्टि से मित्रों, द्विवेदी युगीन हिंदी उपन्यास का जो प्रदेय है, जो अवदान है, वो बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि भारतेंदु युग में जो तिलस्मी, अय्यारी, रोमांच से भरे हुए, रहस्य से भरे हुए उपन्यास लेखन की एक परंपरा शुरू हुई थी, निश्चित रूप से उस परंपरा ने खड़ी बोली हिंदी के पठन पाठन की अभिरुचि को जागृत किया। बहुत से रचनाकारों को हिंदी के माध्यम से हिंदी के पाठक तैयार करने का अवसर दिया। हिंदी सीखने की एक होड़ पैदा हुई, एक एक इच्छा शक्ति पैदा हुई, क्योंकि देवकी नंदन खत्री के उपन्यासों को चंद्रकांता संतति, चंद्रकांता आदि ऐसे अनेक रहस्यवादी, रोमांच से भरे हुए, तिलस्म और अय्यारी से भरे हुए ऐसे उपन्यासों को पढ़ने के लिए बड़े स्तर पर, बड़े स्केल पर भारतीय पाठकों ने हिंदी सीखी थी। तो वह जो एक बुनियाद हिंदी उपन्यास की भारतेंदु युग में भारतेंदु और उनके मंडल के कवियों द्वारा, लेखकों द्वारा स्थापित हुई थी, उस पर एक विधिवत एक एक प्रासाद बनाने का, एक भवन बनाने का काम द्विवेदी युग के कवियों ने, गद्यकारों ने, उपन्यासकारों ने किया था। ये मल्टी डायमेंशनल, जिसको हम बहुआयामी लेखन कहते हैं, जो कवि है वह भी गद्य में अधिकार के साथ लिखता हुआ दिखाई देता है।
तो गद्य विधाओं की विविधता की दृष्टि से यह युग बड़ा महत्वपूर्ण युग बन जाता है। द्विवेदी युग के गद्य लेखक रहस्यमयी अद्भुत घटनाओं को कथानक में पिरोते रहे, यह एक पक्ष था, जिसकी शुरुआत, जिसकी परिपाटी भारतेंदु युग में प्रारंभ हुई थी, क्योंकि इस तरह की औपन्यासिक रचनाओं की पठनीयता लगातार बढ़ती दिखाई दे रही थी। तो ऐसी अद्भुत, काल्पनिक, पारलौकिक, रहस्यमयी, तिलस्मी ये घटनाएँ गद्यकारों को, उपन्यासकारों को प्रभावित कर रही थी। एक अनजान सी दुनिया, एक अपरिचित सा लोक, उसमें पाठक को ले जाना, जैसे रोमांच के गहवरों में पाठकों को ले जाकर खड़ा करना, यह इन लेखकों का प्रिय विषय रहा है। कौतूहल पैदा करना, जिज्ञासा पैदा करना, पाठकों को रोमांचित कर देना, ऐसी तमाम रहस्यमयी घटनाएँ जो काल्पनिक भी थीं और कहीं-कहीं उनके कुछ प्रेरक स्रोत भी थे, उन सबको ध्यान में रखते हुए पाठकों का विधिवत मनोरंजन करना ही इस युग के रचनाकारों, उपन्यासकारों का प्रिय विषय बना है। इसलिए जीवन और समाज की जो वास्तविक घटनाएँ हैं, यथार्थ समस्याएँ हैं, चुनौतियाँ हैं, उनको भी उद्घाटित करने का काम इस युग के रचनाकारों ने किया, लेकिन तुलना में यह समाज, जीवन, परिवार, उसकी चुनौतियाँ, उसकी यथार्थ समस्याएँ, ये रहस्य और रोमांच की कथा वस्तु की तुलना में बहुत कम था। द्विवेदी युग की जो औपन्यासिक परंपरा है, उस पूरी औपन्यासिक परंपरा को देखें जो भारतेंदु युग के बाद से यहाँ बड़ी मजबूती के साथ प्रकट होती है, उद्घाटित होती है, तो हम देख सकते हैं कि उन उपन्यासों को जो द्विवेदी युग में लिखे गए उपन्यास हैं, इस युग के जो उपन्यासकार हैं जिनको द्विवेदी जी प्रेरित कर रहे हैं, वो जो खड़ी बोली हिंदी गद्य में लेखन का साहस कर रहे हैं, वो किस प्रकार के उपन्यास लिख रहे हैं, यदि सुविधा की दृष्टि से हम उनका वर्गीकरण करें तो कह सकते हैं कि इस युग में लगभग 20-22 वर्षों का समय अगर हम देखें तो तिलस्मी और अय्यारी विषय से संबंधित उपन्यास बड़ी मात्रा में, प्रचुर मात्रा में लिखे गए।
जासूसी उपन्यास पढ़ने पढ़ाने की जो अभिरुचि थी, उसको उस उस एक तरह से साहित्य के मनोविज्ञान और समाज के मनोविज्ञान को समझते हुए और Hindi की पठनीयता को बढ़ाने की दृष्टि से जासूसी उपन्यास, रहस्यात्मक उपन्यास, कौतूहल पैदा करने वाले उपन्यास, इनका लेखन इस युग में प्रचुर मात्रा में हुआ है। तीसरा, अद्भुत और आश्चर्यजनक घटनाएँ, अकल्पनीय घटनाएँ, रोचक, रोमांचक घटनाएँ, इनसे भी इस युग के अनेक उपन्यास ओतप्रोत रहे हैं। बहुत से रचनाकारों ने इस तरह की कथा वस्तु को चुना, ऐसे पात्रों को चुना, ऐसी भाषा और ऐसी संवाद योजना जिससे पाठक विस्मित होता है, आश्चर्यचकित हो जाता है, लेकिन उसकी प्रेरणा उस पठनीयता को बढ़ाती है। इसलिए ये तीसरा वर्ग था अद्भुत और आश्चर्यजनक घटनाओं से युक्त उपन्यासों के लेखन का, और चौथा वर्ग था ऐतिहासिक और राष्ट्रीय गौरव गान करने वाले उपन्यास। ऐसे भी बहुत से उपन्यास लिखे गए, उस समय की आवश्यकता भी थी, क्योंकि हम अपने गौरवशाली अतीत अतीत का बखान कर रहे थे और गौरवशाली राष्ट्र का, उसकी राष्ट्रीयता का, उसकी धरोहर और विरासत का, उसकी प्रतिभा का गुणगान कर रहे थे। तो इन उपन्यासों में चौथे वर्ग में ऐतिहासिक और राष्ट्रीय गौरव गान वाले उपन्यास भी प्रचुर मात्रा में मिलते हैं। सामाजिक समस्याओं, घटनाओं और विषयों से संबद्ध अनेक उपन्यास भी इस युग में लिखे गए। इसका मतलब केवल तिलस्म और अय्यारी नहीं थी, कुछ केवल इतिहास और इतिहास संबंधी तमाम राष्ट्रीय चेतना, राष्ट्रीय गौरव, केवल यहीं तक उपन्यास लेखन सीमित नहीं था, केंद्रित नहीं था, अपितु अनेक उपन्यासकारों ने समाज की विभिन्न समस्याओं को, चाहे वो अनमेल विवाह की समस्या हो, विधवा विवाह की समस्या हो, शिक्षा की चुनौतियाँ हों, बाल मनोविज्ञान की समस्याएँ हों, और जो तमाम अनुशासनों में, क्षेत्रों में चुनौतियाँ, समस्याएँ थीं, उन सबको अनेक प्रकार की घटनाओं में, अनेक प्रकार के विषयों में पिरोकर उपन्यास लेखन की एक बहुत ही महत्वपूर्ण परंपरा इस युग में प्रारंभ होती है। पहला वर्ग, जैसा हमने कहा कि तिलस्मी, अय्यारी, इस तरह के उपन्यास लेखन की श्रृंखला का वर्ग दिखाई देता है।
ऐसे तिलस्म से भरे हुए, अय्यारी से भरे हुए, रहस्य से भरे हुए, रोमांच से भरे हुए उपन्यासों की श्रृंखला पर यदि दृष्टि डालें तो वही देवकी नंदन खत्री जो भारतेंदु युग में चंद्रकांता और चंद्रकांता संतति लिखकर सनसनी फैलाते हैं। हिंदी के पाठकों की संख्या अनायास बढ़ जाती है और हिंदी सीखने वाले लोग हिंदी के लिए समर्पित दिखाई देते हैं। वही देवकी नंदन खत्री आगे चलकर द्विवेदी युग तक आते आते 1902 में काजर की कोठरी नाम से उपन्यास लिखते हैं। 1905 में अनूठी बेगम नाम से उपन्यास लिखते हैं। दोनों उपन्यास शीर्षक से ही ऐसा प्रतीत होता है कि पाठक को आकृष्ट करने, विमुग्ध करने, अपनी ओर खींच पाने की शक्ति रखते हैं। शीर्षक में भी निश्चित रूप से उपन्यास की वस्तु का, जैसे हम कहते हैं कि लिफाफा देखकर मजमून का बोध हो जाता है, तो नामकरण भी बहुत महत्वपूर्ण है और उन नामों से जो पठनीयता है उस पर प्रभाव दिखाई देता है बढ़ता हुआ। तो गुप्त गोदना 1906 में लिखा और भूतनाथ छह खंडों में बहुत चर्चित उपन्यास रहा, बहुत लोकप्रिय उपन्यास रहा। इसकी जो पाठकीय संख्या है वह निरंतर बढ़ती चली गई। 1906 में इसका प्रकाशन हुआ और एक के बाद एक जो एक खंड पढ़ लेता है वो दूसरे खंड के लिए स्वतः प्रेरित होता है, लालायित होता है और फिर तीसरा, फिर चौथा, फिर पांचवा, फिर छठा। इस तरह से भूतनाथ ने चंद्रकांता और चंद्रकांता संतति के बाद अपनी एक विशिष्ट पहचान और जगह बनाई थी। इसी अय्यारी और तिलस्मी उपन्यास लेखन की परंपरा में हरे कृष्ण जौहर की एक बड़ी विलक्षण औपन्यासिक रचना हमारे सामने आई, जिसको मयंक मोहिनी या माया महल भी कहा गया, जो 1901 में छपी थी। कमल कुमारी 1902 में, निराला नकाब पोश 1902 में, भयानक खून 1903 में, ऐसे उपन्यास भी बहुत चर्चित हुए, लोकप्रिय हुए और अपने पाठकों को अपनी ओर खींचने में सफल भी हुए। हम देख सकते हैं कि निराला नकाब पोश जो शीर्षक है या भयानक खून यह जो शीर्षक है, ये वस्तुतः उस जमाने की अभिरुचि के, क्योंकि पारसी थिएटर, उसी तरह के नाटक, उसी तरह के नुक्कड़ नाटक, उसी तरह के भोंडे प्रदर्शन ये सब कर रहे थे। एक तरफ समाज की जो अभिरुचि थी उसको परिष्कृत करने का दायित्व वस्तुतः साहित्यकार का होता है, लेकिन इस युग में साहित्यकारों ने तमाम ऐसी नई विधाओं को, गद्य विधाओं को इस तरह के कथावस्तु के साथ जोड़कर प्रस्तुत करने का काम किया था, जिससे Hindi के प्रति रुझान बढ़े, पठनीयता बढ़े और लोग Hindi की रचनाओं को पढ़ने के लिए अपने को प्रस्तुत करें। किशोरीलाल गोस्वामी ने तिलस्मी शीश महल इस शीर्षक से 1905 में एक उपन्यास लिखा। आप जानते हैं कि पहले की रचनाओं में, पहले के नाटकों, उपन्यासों, कहानियों में खंडहर, महल, पर्वत, पहाड़ और कुछ अलौकिक शक्तियां, इस तरह की परिकल्पनाएं प्रचुर मात्रा में होती थीं। तो तिलस्मी शीश महल जो जिसमें रहस्य और रोमांच भरा हुआ होता है, ऐसी औपन्यासिक रचना के रूप में हमारे सामने 1905 में ये रचना आती है। रामलाल वर्मा ने पुतली महल नाम से 1908 में एक उपन्यास लिखा, पुतली महल। तो आप जानते हैं कि भूतिया महल, रहस्यमय महल, खंडहर महल, इस तरह की रचनाएं भी लिखी जाती रही हैं। इसमें लोक अभिरुचि सर्वोपरि रही है। तो पुतली महल शीर्षक से 1908 में रामलाल वर्मा जी ने उपन्यास लिखा था और यह भी पूरी तरह तिलस्मी उपन्यास था और उसी परंपरा को आगे बढ़ाने का काम इस उपन्यास ने भी किया था। इसके बाद देवकी प्रसाद खत्री, श्री देवकी नंदन खत्री, जो जिनके देवकी नंदन खत्री के पुत्र थे दुर्गा प्रसाद खत्री, उन्होंने भी अपने पिता की तरह औपन्यासिक रचना के लेखन की ओर अपने को अग्रसर किया और भूतनाथ के छह भागों के आगे के सभी भाग वो दुर्गा प्रसाद खत्री जी ने लिखे। यानी एक विशेष प्रकार की औपन्यासिक रचनाओं की जो श्रृंखला थी उस श्रृंखला को आगे बढ़ाया दुर्गा प्रसाद खत्री ने और भूतनाथ के छह खंडों के बाद आगे के खंड उन्होंने लिखकर इस श्रृंखला की पूर्ति की। दूसरा वर्ग जो जासूसी उपन्यासों का वर्ग है, पहले तिलस्मी और अय्यारी और रहस्यवादी उपन्यास थे, अब जासूसी उपन्यासों का। इस वर्ग में गोपालदास गहमरी का नाम बड़ा महत्वपूर्ण नाम है, उल्लेखनीय नाम है। उन्होंने जब औपन्यासिक लेखन की दुनिया में प्रवेश किया तो अंग्रेजी के प्रसिद्ध जासूसी उपन्यासकार आर्थर कानन डायल को अपना आदर्श बना लिया और उनके जो अंग्रेजी में लिखित उपन्यास थे वो उपन्यास इनकी प्रेरणा बने और इन्होंने उन उपन्यासों को पढ़कर उनका हिंदी अनुवाद हिंदी पाठकों के लिए तैयार किया और प्रस्तुत किया। अ स्टडी इन स्कारलेट अठारह का उपन्यास है। उसका हिंदी अनुवाद गोविंद राम नाम से या शीर्षक से 1905 में किया गया था। स्टडी इन स्कारलेट, तो गोविंद राम नाम से ये उपन्यास हिंदी में प्रकाशित हुआ। लेकिन यह स्टडी इन स्कारलेट का हिंदी अनुवाद था, इसका मतलब अनुवाद और मौलिक सृजन दोनों औपन्यासिक दुनिया में बराबर चलते हुए दिखाई देते हैं। गहमरी जी के अनेक जासूसी उपन्यास प्रकाश में आए, बहुत लोकप्रिय हुए, उनकी पठनीयता निरंतर बढ़ती चली गई। उनके जो ग्राहक थे, उनके जो पाठक थे, वो लगातार बढ़ रहे थे। ऐसे मोहक, आकर्षक, विमुग्ध करने वाले उपन्यासों को याद करें तो उसमें सरकटी लाश, अब ये शीर्षक ही इस बात का गवाह है, साक्षी है कि पाठक की अभिरुचि उसके पढ़ने के प्रति सहज ही बन जाएगी। सरकटी लाश 1900 में, चक्करदार चोरी 1901 में, और जासूस की भूल यह भी 1901 में, जासूस चक्कर में 1906 में, इंद्रजालिक जासूस 1910 में, गुप्त भेद और जासूस की अय्यारी, ये तमाम वो रचनाएँ हैं जो अपना एक विशिष्ट पाठक वर्ग तैयार कर रही थी। आप जानते हैं कि पाठकों को भी यदि हम वर्गीकृत करें तो उनकी पठनीयता और पठनीयता विषयक अभिरुचि के आधार पर हम उनको वर्गीकृत कर सकते हैं। विशुद्ध साहित्यिक रचनाएँ, संस्कृतनिष्ठ रचनाएँ, लोक भाषा की रचनाएँ, लोक से ली गई कथावस्तु की रचनाएँ, रोमांच और रहस्य की रचनाएँ, इतिहास और संस्कृति की रचनाएँ, धर्म और अध्यात्म की, ऐसे बहुत सारे वर्ग हम कर सकते हैं। तो जासूसी की, जासूस की अय्यारी 1914 में ये तमाम वो गहमरी जी ने जो काम किया था वो वंदनीय और स्तुत्य कार्य था। जासूसी उपन्यास लेखन की दुनिया में श्री रामलाल वर्मा जी का नाम, श्री किशोरीलाल गोस्वामी का नाम, श्री जय रामदास गुप्त का नाम, इन सब का नाम बहुत सम्मान के साथ लिया जाता है। और इन्होंने औपन्यासिक रचना के क्षेत्र में नए नए प्रयोग भी किए।
कथा वस्तु के स्तर पर, पात्र योजना के स्तर पर, परिवेश और माहौल के स्तर पर, भाषा के स्तर पर और संवाद योजना के स्तर पर, उनके मंचन आदि के स्तर पर कई कई प्रयोग इस युग में होते रहे। तीसरा वर्ग अद्भुत और आश्चर्यजनक घटनाओं पर केंद्रित उपन्यास लेखन का वर्ग है। वो ऐसी ऐसी घटनाएँ जिससे पाठक चमत्कृत हो जाए, हतप्रभ हो जाए, आश्चर्यचकित हो जाए, स्तब्ध रह जाए, ऐसी घटनाएँ, ऐसी अद्भुत और आश्चर्यजनक घटनाओं पर बहुत से उपन्यास इस युग के रचनाकारों ने लिखे। क्योंकि ऐसी ही अपेक्षा, आवश्यकता पाठक वर्ग की रही तो उनकी मानसिकता, उनकी अभिरुचि को ध्यान में रखकर इन उपन्यासकारों ने उपन्यास लेखन की प्रविधि और उसकी तकनीक पर विशेष रूप से ध्यान केंद्रित किया और बहुत से जासूसी और तिलस्मी नाटकों से अलग एक प्रकार की उस लोक की, परलोक की, अकल्पनीय लोक की घटना और कथा वस्तु को उपन्यास में पिरोया। ऐसे उपन्यास इसी लोक के रहस्य में या गुह्य कक्षों का उद्घाटन करते हैं। ऐसे बहुत सारे उपन्यास हैं, गुह्य कक्ष यानी जो छिपे हुए हैं, जिनके बारे में पाठकीय वर्ग, पाठक वर्ग जानता नहीं है, उनको खोलना, उनको उघाड़ना, ये भी इन उपन्यासों में किया गया। रेनाल्ड्स कृत Mysteries of the Court of London, जैसा कि शीर्षक से ही बोध हो रहा है, लंदन की अदालत का रहस्य, इसलिए लंदन रहस्य शीर्षक से इस बहुत ही लोकप्रिय, चर्चित और बहुस्वीकृत उपन्यास का हिंदी अनुवाद हुआ। और लंदन रहस्य जब हिंदी में प्रकाशित हुआ तो उसने अपना एक बड़ा वर्ग, पाठकीय वर्ग आकृष्ट किया अपनी ओर। श्री विट्ठल दास नागर 1905 में किस्मत का खेल नाम से एक उपन्यास लिखते हैं। आप देख रहे हैं कि इस तरह के उपन्यासों में भाग्य और पुरुषार्थ इन दोनों को ध्यान में रखते हुए रचनाकार किस्मत को, किस्मत के खेल को उद्घाटित कर रहा है। श्री बांकेलाल चतुर्वेदी ने खौफनाक खून शीर्षक से 1912 में उपन्यास लिखा। आप जानते हैं कि खून यानी हत्या, मर्डर, खतरनाक, खौफनाक, नृशंस हत्या, निर्मम हत्या, ये ये तमाम जो पक्ष हैं, इनको खौफनाक खून शीर्षक से उपन्यासिक रचना के रूप में 1912 में बांकेलाल चतुर्वेदी जी ने प्रस्तुत किया और निहालचंद्र वर्मा ने प्रेम का फल या मिस जौहरा 1913 में उपन्यास लिखा और श्री प्रेम विलास वर्मा ने प्रेम माधुरी या अनंग कांता 1915 में उपन्यास लिखे। दुर्गा प्रसाद खत्री ने अद्भुत भूत 1916 में इस तरह के बहुत सारे रोमांच से भरे हुए, आश्चर्य से भरे हुए, हतप्रभ करने वाले ऐसी कई घटनाओं और घटनाक्रमों को औपन्यासिक कथावस्तु में पिरोने वाले अनेक उपन्यास हमारे सामने इस युग में इस तरह के वर्गों में आते रहे हैं। तो मित्रों, इस विषय को यहाँ विराम देते हुए पुनः आपके समक्ष इस विषय को आगे बढ़ाने की दृष्टि से उपस्थित होंगे। आज्ञा दीजिए। नमस्कार।